आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello students, question में दिया कि आप बीगर containing water तो मानलो कि कोई एक ऐसा बीकर है इस बीकर में water filled है इस बीकर में water filled है और इसको आपने किसी एक spring balance में रखा होगा यह spring balance है तो यह जो spring balance है यह measure कर रहा होगा कोई ने कोई reading दे रहा होगा तो इस spring balance से कोई ने कोई reading मिल रही होगी आगे उसने बोला है कि the balance reads 1.5 kg तो अभी इसका रीडिंग कितना है 1.5 kg यानि कि जो बीकर का वेट है वो 1.5 kg बीकर का महां से बता रहा है ठीक है a stone of mass 0.5 kg and density this is immersed in water without touching the walls of the बीकर तो आपने कोई भी process disturb नहीं किये बीकर पर आपने चुप चाप उस stone को यहां पर water में डाल दिया ठीक है अब क्या हो रहा होगा कि what will be the balance reading now तो जेखो होगा क्या यह जो stone है अगर इस पर बाहर करके देखो तो इस stone पर एक upthrust force उपर लग रहा होगा और same upthrust force जो stone पर लग रहा होगा वही upthrust force की water पर लगा रहा होगा ठीक है यानि कि जो upthrust force इस पर लग रहा होगा बीकर पर भी वही upthrust लगने लगेगा तो जो additional force add होगा वह कौन सा force होगा upthrust वाला force add हो जाएगा जो new reading होगी वो क्या हो जाएगी 1.5 kg प्लस का upthrust हमको upthrust पता करना है तो upthrust की value क्या होगा होगा volume displaced वी displaced अपिंटी यह तो जिंक ही कर गया तो volume of stone into row of water into g it is equal to upthrust तो यहां से आपका यह क्या हो जाएगा यही upthrust की equal हो जाएगा तो यहां से आपके पास आदाएगा new reading is equal to 1.5 तो यहां से new reading की value कितना हो जाएगा 1.5 प्लस का upthrust यानि की volume of the stone volume of stone कितना होगा mass of stone divided by density density यह 10 की power 4 into row of water कितना होता 10 की power 3 into g तो इससे जब आप solve करोगे तो यह cancel यह आजाएगा 1.5 प्लस का 0.5 इससे आपको पता है दोनों कसम कितना होगा 2.0 Newton तो यह क्या होगा जहीं आपका नया dealing होगा तो question कुछ खास था नहीं सिर्फ हमें क्या करना था कि हमें यह concept रूज करना था कि अगर upthrust यह stone पर लग रहा है तो same additional force से beaker पर लगाएगा water पर लगाएगा ठीक है तो उसकी वज़ेश क्या होगा कि stone का जो weight होगा sorry जो weight होगा spring balance पर वो increase हो जाएगा तो यहाँ सो option 1 आपका correct हो जाएगा 2 kg sorry यहाँ पर 2 kg आपको तो I hope आपको समझ माया हो thank you classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भर हो सा आज यह डाउनलोड करे doubt net आप यह whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 सो पर